फेरस अलॉय में एक छोटा सा टॉपिक बची है, उसको भी देख लेते हैं, ठीक है? इंपॉर्टेंट है। Effect of alloying elements in steel. कल जो जो एलिमेंट्स हम लोग स्टील में मिला के बना देते हैं अलॉय स्टील, वो सब एलिमेंट का क्या इफेक्ट पड़ता है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कार्बन। कार्बन का काम क्या है? इंक्रीजेज स्ट्रेंथ एंड हार्डनेस, और साथ में इसका काम है रिड्यूसेस, और डक्टिलिटी क्या होगा? डक्टिलिटी कम होगा, ठीक है। ये कार्बन का इफेक्ट होता है। सेकंड हम लोग देखते हैं सिलिकॉन का क्या इफेक्ट होता है स्टील में। तो देखो कास्ट आयरन में भी हम लोग देखे थे सिलिकॉन का इफेक्ट होता है, लेकिन वहां पे सिलिकॉन क्या करता है, ग्रेफाइट फॉर्मेशन में हेल्प करता है और फ्लूइडिटी को इंक्रीज करता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे स्टील, स्टील में सिलिकॉन का कुछ और काम होता है। ये क्या करता है, act as a deoxidizer. Deoxidizer means कि उसके अगर हमारे स्टील के अंदर जो ऑक्सीजन है, स्टील के अंदर जो ऑक्सीजन का अमाउंट होगा उसको वो कम कर देगा, ठीक है। डीऑक्सीडाइज मतलब ऑक्सीडाइजर, ऑक्सीजन के अमाउंट को वो कम कर देगा। तो ये सिलिकॉन का काम होता है। इसका मतलब क्या हो गया, increases resistance to high temperature oxidation. Means high temperature पे जो उसके अंदर ऑक्सीडाइज करने का कैपेसिटी रहेगा उसको ये कम कर देगा, ठीक है। वो ऑक्सीडाइज जल्दी से नहीं होगा, और ऑक्सीडाइज जल्दी से नहीं होगा तो मीन्स कोरोजन भी हल्का ये बचाएगा, कोरोजन होने से बचाएगा, ठीक है। तो act as a deoxidizer. Deoxidizer means जो हाई टेम्परेचर पे जो ऑक्सीडेशन टेंडेंसी होगा, ऑक्साइड बनाने का टेंडेंसी होगा स्टील का, उसको ये कम कर देगा, ठीक है। और साथ ही इसका काम है इंक्रीजेस मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, ये मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को भी थोड़ा इंक्रीज कर देता है। थर्ड हम लोग देखते हैं लेड, सल्फर एंड फॉस्फोरस। ये ऑब्जेक्टिव में आता है, ये सब क्वेश्चन, ये जो इफेक्ट है ये जनरली ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। लेड, सल्फर और फॉस्फोरस का स्टील में क्या इफेक्ट पड़ता है? ये हमारा मशीनेबिलिटी को इंक्रीज करता है, इंक्रीजेस मशीनेबिलिटी, ठीक है, मशीनेबिलिटी को इंक्रीज कर देगा। मतलब कोई मटेरियल का जो मशीन करने का एबिलिटी है उसमें कोई, उसमें मटेरियल को रिमूव करने का जो कैपेसिटी है वो ये इंक्रीज कर देता है। इसका इंपॉर्टेंस बहुत ही ज्यादा यूज होता है जब नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट सेमेस्टर में तुम लोग मशीनिंग प्रोसेस के बारे में पढ़ोगे। नेक्स्ट है मैंगनीज। ये क्या करेगा? इंक्रीजेस स्ट्रेंथ, ठीक है, ये स्ट्रेंथ को बहुत ज्यादा बढ़ा देता है। और जब इसका परसेंटेज 12% होगा, when 12% manganese is added in steel, ठीक है, जब हम लोग स्टील में 12% मैंगनीज ऐड कर देंगे तो वैसे स्टील को हम लोग बोलते हैं it is called Hadfield steel, एक स्पेशल नाम दिया हुआ है, ठीक है। हेडफील्ड स्टील 12% मैंगनीज होगा उस स्टील में। और इसका यूज अगर देखोगे तो बुलडोजर का जो ब्लेड्स होता है, बुलडोजर या फिर जितना भी बड़ा-बड़ा मशीन होता है उसका ब्लेड देखते होगे वो इसी स्टील का बनाया जाता है, हेडफाइल्ड, हेडफील्ड स्टील का, ठीक है। बुलडोजर ब्लेड में इसका बहुत ही ज्यादा यूज होता है, यूज्ड इन बुलडोजर ब्लेड्स। और नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्रोमियम। अगर हम स्टील में क्रोमियम ऐड करेंगे तो उसका क्या काम होगा? तो क्रोमियम ऐड करने से क्या होगा? कोरोजन रेसिस्टेंस बढ़ जाएगा, तो इंक्रीजेस कोरोजन रेसिस्टेंस, और साथ में ये हार्डेबिलिटी को भी इंक्रीज करता है, एंड हार्डेनेबिलिटी, ठीक है। क्रोमियम अगर हम स्टील में ऐड करेंगे तो वो कोरोजन रेसिस्टेंस बढ़ाएगा और हार्डेबिलिटी को भी इंक्रीज कर देता है, ठीक है। मटेरियल कितना डेप्थ तक हार्ड किया जा सकता है उसको भी ये इंक्रीज करता है।
यही काम निकल का भी होता है, तो यहाँ पे निकल भी लिख देते हैं हम। क्रोमियम और निकल का काम दोनों लगभग यही है, कोरोजन रेसिस्टेंस को बढ़ाना और हार्डेनेबिलिटी को इंक्रीज करना। अब हम लोग और देखते हैं, दो, दो तीन एलिमेंट और हैं। यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है, कुछ देगा which of the following element increases the machinability of the steel, तो ऑप्शन में देखो तो दे देगा सिलिकॉन, लेड, सल्फर, फास्फोरस, ये, ये जब भी ऑप्शन देगा मशीनेबिलिटी में साथ में ऑप्शन देगा, ठीक है। मैंगनीज दे देगा, फिर क्रोमियम दे देगा, तो आंसर हो जाएगा lead, sulphur and sulphur and phosphorus. अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं एलिमेंट ऑफ मॉलिब्डेनम, ठीक है। कल हम लोग देखे थे जब हम लोग, अ, हाई स्पीड स्टील के बारे में पढ़ रहे थे, वहां पे मॉलिब्डेनम को हम लोग ऐड कर रहे थे। तो इसका काम क्या है, हार्डेनेबिलिटी को इंक्रीज करना, increases hardenability, tensile and creep strength, tensile and creep strength. Tensile strength तो पता ही है क्या होता है, क्रीप स्ट्रेंथ भी हम बता चुके हैं। क्रीप स्ट्रेंथ क्या होता है, ये हमारा हाई टेम्परेचर पे उस जो हाई टेम्परेचर पे कोई मटेरियल है तो उसका क्या प्रॉपर्टी है, ठीक है, वो कितना इजीली डिफॉर्म कर रहा है हाई टेम्परेचर पे। तो कोई भी टूल जो है, टूल मटेरियल हाई टेम्परेचर पे सब्जेक्टेड होता है तो उसका क्रीप स्ट्रेंथ अच्छा होना चाहिए। जब कांस्टेंट लोड लग रहा हो मटेरियल पे हाई टेम्परेचर पे तो कितना इजीली ब्रेक करता है उसको हम लोग बोलते हैं क्रीप, ठीक है, तो वो स्ट्रेंथ हमारा अच्छा होना चाहिए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं टंगस्टन। टंगस्टन का क्या काम है, तो टंगस्टन का काम होता है इंक्रीजेस हॉट हार्डनेस। कल हम हॉट हार्डनेस के बारे में बता रहे थे, हॉट हार्डनेस क्या होता है। हॉट हार्डनेस होता है ability of material To retain its hardness at elevated temperature, ठीक है। Elevated temperature means high temperature, ठीक है। जब हम कोई मटेरियल को हाई टेम्परेचर में सब्जेक्टेड करेंगे, उसका यूज हम एप्लीकेशन हाई टेम्परेचर में करेंगे, तो वो अपने हार्डनेस को रख पाता है या फिर नहीं रख पाता है, ठीक है। उसका हार्डनेस जो उसके अंदर हार्डनेस था वो खत्म हो जाता है या फिर उसके अंदर वो अपना हार्डनेस को बचा के रख लेता है, ठीक है। उसी को हम लोग बोलते हैं हॉट हार्डनेस। हॉट हार्डनेस मतलब हार्डनेस कब, जब वो हाई टेम्परेचर पे सब्जेक्टेड होगा, ठीक है। तो ये टंगस्टन का काम होता है कि वो हॉट हार्डनेस को इंक्रीज कर देता है। इसलिए हम लोग टूल स्टील में जो हाई स्पीड स्टील में बोलते हैं वो टंगस्टन ऐड करते हैं, जिसके कारण वो मटेरियल जो है हाई टेम्परेचर में भी हम उसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट लास्ट हम लोग देखते हैं वेनेडियम। वेनेडियम का काम क्या होता है? इसका काम होता है increases wear and abrasion resistance, ठीक है। वियर और एब्रेशन रेसिस्टेंस को ये इंक्रीज कर देता है। कोई भी अगर एप्लीकेशन में टूल मटेरियल हम यूज कर रहे हैं तो वहां पे वियर भी होगा, एब्रेशन होगा, घिसेगा मटेरियल, तो उसको ये इंक्रीज करेगा, उसको घिसने नहीं देगा उस मटेरियल को, ठीक है। तो वेनेडियम का काम ये होता है। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट, uh, एलॉइंग एलिमेंट्स था जिसका हम लोग स्टील पे इफेक्ट देख रहे थे कि जब स्टील में हम ये सब ऐड करेंगे तो उसके कारण क्या-क्या इफेक्ट आएगा, ठीक है। क्लियर है? कोई दिक्कत है तो पूछो, कुछ कंफ्यूजन हो तो।
क्रीप स्ट्रेंथ के बारे में बताइएगा तो।
क्या चीज?
Creep strength.
Creep strength. देखो जब हम, अ, मटेरियल प्रॉपर्टीज को पढ़ा रहे थे, पहला बेसिक जब, अ, शुरू का इंट्रोडक्शन था, तो उसमें हम एक लिखाए थे क्रीप क्या होता है, ठीक है। क्रीप होता है कि जब कोई मटेरियल पे हम कांस्टेंट लोड, लेट सपोज देखो एक पंखा को एज्यूम करो, ठीक है, पंखा जो होता है वो सीलिंग पे लटका हुआ रहता है, ठीक है, वो तो बहुत सारे साल के लिए होता है, 20-25 साल तक वो एक ही पोजीशन पे लटका हुआ है, ठीक है। अब अगर वो लट इस जगह पे हैंग किया हुआ है तो इस पे क्या हो रहा है, कांस्टेंट लोड लग रहा है, ठीक है। तो कांस्टेंट लोड होना चाहिए और एक लंबा टाइम पीरियड तक अगर वो कांस्टेंट लोड लग रहा हो, साथ ही हाई टेम्परेचर होना चाहिए। यहाँ पे पंखा के केस में हाई टेम्परेचर नहीं होता है, लेकिन बहुत सारा केस होता है जहाँ पे हाई टेम्परेचर भी आता है, जैसे टरबाइन शाफ्ट हो गया, जहाँ पे पावर जनरेशन के लिए जो यूज किया जाता है, तो वहाँ पे क्या होता है, कांस्टेंट लोड आ रहा है बहुत ही लंबे टाइम के लिए, और साथ ही अगर हाई टेम्परेचर होगा तो उस मटेरियल का फेल्योर हो जाता है, और वो फेल्योर हम लोग बोलते हैं क्रीप, उस फेल्योर को हम लोग बोलते हैं क्रीप, ठीक है। यानी कि क्रीप कब होगा, तीन केसेस हैं, कांस्टेंट लोड होना चाहिए, ठीक है, ये time period over a time period होना चाहिए, लंबा टाइम पीरियड के लिए ओवर अ पीरियड, और तीसरा इंपॉर्टेंट है टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर होना चाहिए। अगर इस टेम्परेचर पे कोई मटेरियल सब्जेक्टेड होता है ये सब कंडीशन पे, तो उस मटेरियल में एक फेल्योर होने का चांस होता है जिसको हम लोग बोलते हैं क्रीप फेल्योर, ठीक है। तो वो फेल्योर ना हो इसलिए उस मटेरियल के अंदर क्रीप स्ट्रेंथ अच्छा होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है।
Yes sir.
चलो तो ये चैप्टर हम लोग एंड करते हैं फेरस अलॉयज। इसमें एक दो टॉपिक बच गया, वो लास्ट में सिलेबस पहले कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद करवा देंगे, वो उतना इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है। और ये मटेरियल साइंस का क्लास एंड करेंगे तो आधे घंटे के लिए हम सोम का क्लास ले लेंगे, सुबह में जो छूट गया था वो टॉपिक मेरा फिनिश हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद कल से नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे सोम में भी। चलो तो अब हम लोग टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं नॉन फेरस अलॉयज, ठीक है। अब हम लोग नॉन फेरस अलॉय के बारे में स्टडी करेंगे। अभी तक हम लोग फेरस अलॉय देख रहे थे, तो नॉन फेरस अलॉय का डेफिनेशन क्या होता है ये हम ऑलरेडी सारा लिखवा चुके हैं डेफिनेशन नॉन फेरस अलॉयज का। इसमें जो होगा मेन कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होगा, मेन जो कॉन्स्टिट्यूएंट होगा वो अदर देन आयरन होगा, ठीक है। मेन जो कॉन्स्टिट्यूएंट होगा ये यहाँ पे आयरन के अलावे कुछ और होगा, like copper, aluminium, nickel, zinc, ETC, ठीक है। तो ये सब यहाँ पे मेन कॉन्स्टिट्यूएंट होगा और इसमें हम लोग फिर कुछ और एलिमेंट मिला के इसका एलॉय बनाएँगे। ऐसा नहीं कि आयरन नहीं होगा, आयरन होगा लेकिन कम अमाउंट में होगा। जिस तरह फेरस एलॉय में आयरन का परसेंटेज लगभग 95, अप्रॉक्स 85 टू 90% उसमें हमारा आयरन होता था, लेकिन यहाँ पे आयरन जो है वो अप्रॉक्स 5, 10 या 20% के आसपास होगा और बाकी ये सब जो एलिमेंट होगा ये मैक्सिमम परसेंटेज में होगा, ठीक है। अब फेरस एलॉय में देखो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कॉपर के बारे में। पहला हम लोग को पढ़ना है copper and its alloy, copper और इसका कौन कौन सा एलॉय होता है, ये सबसे पहला हमारा टॉपिक है, ठीक है। दूसरा टॉपिक हम लोग एल्यूमिनियम का देखेंगे और फिर और बहुत सारा होता है वो देखेंगे। तो पहला हम लोग देखते हैं कॉपर और इसका एलॉय क्या होता है। तो कॉपर के बारे में सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कॉपर का क्या क्या प्रॉपर्टीज है, उसका एप्लीकेशन क्या क्या है, ठीक है। तो ये एक हमारा मेटल है और हम जानते हैं मेटल का बहुत ज्यादा एप्लीकेशन नहीं होता है क्योंकि उसके अंदर स्ट्रेंथ ज्यादा नहीं होता है, लेकिन बहुत सारा जहाँ पे स्ट्रेंथ कम चाहिए वहाँ पे हम मेटल को यूज कर सकते हैं। तो कॉपर का हम लोग देखते हैं कि कॉपर का क्या क्या प्रॉपर्टीज होता है, ठीक है। हम नोट्स भेज देंगे, यहाँ पे समझ जाओ क्या क्या होता है और उसको नोट कर लो, जो जो हम समझा रहे पॉइंट यहाँ पे लिख रहे हैं, ठीक है। कॉपर देखो पहला हम प्रॉपर्टी देखें तो इसका गुड डक्टिलिटी एंड मेलिएबिलिटी, ठीक है। इसका डक्टिलिटी और मेलिएबिलिटी अच्छा होता है। इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है ये हम ऑलरेडी स्ट्रक्चर पढ़ा सके हैं, एफसीसी स्ट्रक्चर, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर एफसीसी होता है। सेकंड अगर हम लोग देखेंगे तो इसका high electrical and thermal conductivity होता है। ये सारा प्रॉपर्टी हम पढ़ा चुके हैं जब मटेरियल का प्रॉपर्टी हम लोग पढ़ रहे थे, डक्टिलिटी क्या होता है, मेलिएबिलिटी क्या होता है, इलेक्ट्रिकल एंड थर्मल कंडक्टिविटी क्या होता है, ये सारा मटेरियल प्रॉपर्टी हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है, इंट्रोडक्शन में। तो कॉपर का डक्टिलिटी और मेलिएबिलिटी अच्छा होता है, मीन्स हम इसको थिन वायर्स में ड्रॉ कर सकते हैं, इसको थिन सीट्स में हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल एंड थर्मल कंडक्टिविटी अच्छा है, मतलब हम इसका कंडक्टर्स बना सकते हैं, जैसे कि वायर सब बनाया जाता है।
कॉपर जो होता है वो नॉन मैग्नेटिक होता है, ये मैग्नेटिक नहीं होता है, नॉन मैग्नेटिक होगा और इसका कलर जो होता है वो रेडिश कलर होता है, ठीक है। तो कॉपर का एक नेक्स्ट प्रॉपर्टी है, नॉन मैग्नेटिक होगा और रेडिश कलर का होगा। और इसका कोरोजन रेसिस्टेंस अच्छा होता है, गुड कोरोजन रेसिस्टेंस। जब कोरोजन रेसिस्टेंट मटेरियल के बारे में पढ़ा रहे थे तो वहाँ पे हम बताए थे कॉपर का कोरोजन रेसिस्टेंस अच्छा होता है, क्योंकि ये जो है वो हमारा ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्यूप्रिक ऑक्साइड बना लेता है, जो कि ऊपर में लेयर बना लेता है, ठीक है। कॉपर के ऊपर लेयर बन जाता है और वो बहुत ही हार्ड बन जाता है, इसलिए फिर फर्दर उसको ऑक्सीडाइज कर पाना पॉसिबल नहीं होता है, तो वो अंदर जो कॉपर है उसको बचा लेता है, ठीक है। और इसके अंदर एलॉय बनाने का कैपेसिटी बहुत अच्छा होता है, ठीक है, capacity to make alloy means इसका बहुत सारा एलॉय पाया जाता है। मतलब इस कॉपर में हम कुछ मिलाते जाएँगे, जैसे कभी एल्यूमिनियम मिला दिए या निकल मिला दिए या जिंक मिला दिए या फिर टिन मिला दिए, लेड मिला दिए, ये सब मिला के हम इसका बहुत सारा अलग अलग मटेरियल बना सकते हैं। तो कॉपर का बहुत सारा एलॉय देखने को मिल जाएगा, ठीक है। हम लोग देखेंगे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट एलॉयज यहाँ पे देखेंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज था हमारा कॉपर का। अब हम लोग देखते हैं कि कॉपर का, डायरेक्ट कॉपर का यूज कहाँ कहाँ होता है, ठीक है। तो सबसे पहला एग्जाम्पल देखने को मिलता है इलेक्ट्रिक वायर्स। इलेक्ट्रिक वायर्स इसका जनरली बनाया जाता है। ऑटोमोबाइल रेडिएटर्स, ठीक है, ये एप्लीकेशन कुछ हो गया कॉपर का। या फिर इसका कंडेंसर ट्यूब भी बनाया जाता है। कंडेंसर ट्यूब तुम लोग आगे सेमेस्टर में समझोगे क्या होता है। कंडेंसर ट्यूब क्या होता है कि अगर मान लो एक मेरे पास पाइप है और दो पाइप है मेरे पास, एक पाइप में हॉट वाटर फ्लो कर रहा है और दूसरे पाइप में कोल्ड वाटर फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो ये जो हॉट वाटर है इसको हमें ठंडा करना है, तो हम क्या किए, कंडेंसर इस कॉपर का ट्यूब बना दिए और दूसरा भी कॉपर का ट्यूब बना दिए, तो क्या होगा, इसका थर्मल कंडक्टिविटी बहुत अच्छा है, ठीक है। तो क्या करेगा, हॉट वाटर से कोल्ड वाटर में हीट ट्रांसफर हो जाएगा, तो उसी को हम लोग बोलते हैं कंडेंसर ट्यूब। कंडेंसर ट्यूब मतलब होता है कि ऐसा ट्यूब जिसमें हम किसी चीज को ठंडा कर सकते हैं, कोई लिक्विड को हम लोग ठंडा करने के लिए जो ट्यूब यूज करते हैं वो होता है कंडेंसर ट्यूब, ठीक है।
फिर इसका हम लोग इलेक्ट्रिकल पार्ट्स भी कुछ बनाते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका कंडक्टिविटी अच्छा होता है इसलिए हम लोग इसका इलेक्ट्रिकल पार्ट्स बना सकते हैं। और इसका क्या हो सकता है, इसका हम लोग बनाते हैं वेल्डिंग रॉड, ठीक है, वेल्डिंग टिप्स बोल सकते हैं। जब कोई दो चीज में वो अगर हमारे पास पार्ट है उसे हम वो जोड़ना है, ठीक है, तो उसको वेल्डिंग करना है, वेल्डिंग तो सिंपल मार्केट में देखने को मिल जाता है, तो उसके लिए एक इलेक्ट्रोड यूज किया जाता है, एक रॉड होता है जिसको हम लोग मेल्ट करके यहाँ पे डालते हैं। तो इसका जो टिप होता है उस वो हमारा कंडक्टर का बना होना चाहिए ताकि वो हमारा उसमें हम इलेक्ट्रिसिटी को पास कर सके, तो वो हमारा वेल्डिंग जो टिप है वो कॉपर का बना होता है, ठीक है। ये तो कुछ जनरल एप्लीकेशन है इसका, कॉपर का प्रॉपर्टीज था, कुछ जनरल एप्लीकेशन जो डायरेक्ट हम देख सकते हैं कॉपर का होता है। समझ में आ रहा है ना? कोई दिक्कत, कोई पॉइंट अगर नहीं समझ में आ रहा तो पूछो,
No sir.
ठीक है। अब देखते हैं कॉपर का कौन कौन सा एलॉयज होता है, ठीक है। ये सारा नोट्स हम दे देंगे यहाँ पे, बस देखते जाओ क्या क्या पॉइंट्स होता है। अब देखो कॉपर एलॉयज में नेक्स्ट हम लोग टॉपिक स्टडी करते हैं कॉपर एलॉयज, कौन कौन से एलॉय हम बना सकते हैं कॉपर का, ठीक है। पहला हम लोग देखेंगे इसमें ब्रास, हिंदी में इसको बोलते हैं पित्तल। पित्तल का बर्तन देखे होगे या फिर बहुत सारा सामान देखे होगे, वो हमारा कॉपर का एलॉय होता है, ब्रास होता है वो, ठीक है। इसमें क्या होता है, कॉपर होता है सेवेंटी परसेंट, ठीक है, और जिंक हम लोग इसमें मिलाते हैं थर्टी परसेंट। यही होता है हमारा पित्तल जो ब्रास होता है, ठीक है। तो ये जनरल कंपोजिशन हो गया ब्रास का कि सेवेंटी परसेंट कॉपर होगा और थर्टी परसेंट जिंक होगा। ये हमारा जो पित्तल होता है घर में, ब्रास होता है, जितना भी मटेरियल बनाया जाता है का ब्रास होता है, ठीक है। ये जनरल कंपोजिशन हो गया। अब हम लोग देखते हैं कि कौन कौन से टाइप्स का ब्रास होता है। क्या चीज?
होता है।
यस सर बताइए टाइप्स ऑफ ब्रास।
हाँ देख रहे थोड़ा क्वालिटी में प्रॉब्लम हो रहा है, वही फ्लक्चुएशन आ रहा है, देखते हैं क्यों।
जी।
चलो ठीक है, क्लियर अभी दिख रहा है?
ठीक है सर, समझ आया।
ठीक है, देखो टाइप्स ऑफ कौन कौन सा टाइप्स का हम लोग ब्रास करते हैं, क्या करते हैं, ये जनरल कंपोजिशन हो गया सेवेंटी थर्टी का, इसका भी मटेरियल बनाया जाता है, जैसे घर का जनरली बर्तन सब हो गया, बहुत सारा पुराना पहले जो बनाया जाता था वो इसी से बनाया जाता था। अब हम लोग क्या करते हैं, इसमें थोड़ा थोड़ा मॉडिफिकेशन करके देखते हैं, एक्चुअली वो ब्रास ही होगा लेकिन थोड़ा सा हम कुछ और एलिमेंट्स चेंज करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं, उसे बोलते हैं नेवल ब्रास, ठीक है। इसका नाम नेवल क्यों पड़ा, नेवल जो होता है वो हमारा मरीन एप्लीकेशन के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये जो ब्रास था इसमें बहुत ही अच्छा कोरोजन रेसिस्टेंस होता था सी वाटर में। जब सी वाटर में इस मटेरियल को हम लोग डालते थे तो उसका कोरोजन रेसिस्टेंस बहुत अच्छा होता था, इसलिए इसका नाम पड़ गया नेवल। मरीन एप्लीकेशन में इसका यूज होता है, इसलिए यहाँ पे इसका नाम हो गया नेवल ब्रास, ठीक है। इसका कंपोजिशन अगर देखेंगे तो कॉपर 70% होगा, 60% कॉपर होगा, जिंक हमारा 39% होता है और 1% हम लोग टिन इसमें ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, टिन ऐड करने से इसमें बहुत सा प्रॉपर्टी इंप्रूव हो जाता है। टिन ऐड करते हैं तो इसके कारण इसका कोरोजन रेसिस्टेंस जो वाटर में है, सी वाटर में, वो इंक्रीज कर जाता है, तो इसलिए हम लोग टिन ऐड करते हैं। और साथ में टिन ऐड करने से इसका स्लाइटली स्ट्रेंथ भी बढ़ जाता है, ठीक। तो ये हो गया नेवल ब्रास का कंपोजिशन। कॉपर 60% होगा, जिंक को हम लोग क्या किए 39% कर दिए और टिन को 1% कर दिए। इसका अब हम लोग कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं, क्या क्या प्रॉपर्टीज होता है।
ठीक है, पहला प्रॉपर्टी होगा हाई कोरोजन रेसिस्टेंस। ठीक है, इसका कोरोजन रेसिस्टेंस अच्छा होता है, टिन को ऐड करने से इसका कोरोजन रेसिस्टेंस बढ़ जाता है। ठीक है, और किसमें, in sea water, in sea water and marine application. Marine means जो भी समुद्र हो गया बड़ा बड़ा, उस समुद्र में जो एप्लीकेशन होता है, जैसे बड़ा बड़ा जो जहाज हो गया, ठीक है, बड़ा बड़ा शिप्स हो गया, वो सब हमारा इस क्या चीज,
सी वाटर क्या हुआ? सी वाटर.
सी में समुद्र, समुद्र का पानी जिसमें बड़ा बड़ा जहाज चलता है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, समुद्र हो गया, समुद्र का पानी में बड़ा बड़ा जो शिप सब चलता है, उसका बहुत सारा जो पार्ट्स होता है वो हम लोग नेवल ब्रास का बनाते हैं, क्योंकि इसका कोरोजन रेसिस्टेंस जो होता है वो अच्छा होता है।
Yes sir.
ठीक है, नेक्स्ट अगर हम इसका प्रॉपर्टी देखें तो easily hot worked, forged and pressed. ठीक है, ये जो मटेरियल नेवल ब्रास, इसको हम लोग इजीली हॉट वर्किंग कर सकते हैं। ठीक है, मतलब इसको हम रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर पे ले जाके उस पे अगर हम कोई भी प्रोसेस करना चाहते हैं, रोलिंग या फिर फोर्जिंग, तो वो ये आसानी से किया जा सकता है। ठीक है, रोलिंग प्रोसेस या फोर्जिंग प्रोसेस, ये मेटल फॉर्मिंग प्रोसेस होता है, जो भी पार्ट्स है वो ये बहुत सारा पार्ट्स इस सब प्रोसेस से बनाया जाता है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस ये सबको बोलते हैं। और फिर प्रेसिंग अगर करना है तो ये सारा चीज हम लोग इस मटेरियल का इजिली कर सकते हैं नेवल ब्रास का। फिर इसका स्ट्रेंथ और हार्डनेस अच्छा होता है, हाई स्ट्रेंथ एंड हार्डनेस। ठीक है, ये भी टिन का ऐड करने से होता है, जो एक परसेंट हम टिन ऐड कर रहे हैं उसके कारण इसका स्ट्रेंथ बढ़ जाता है और हार्डनेस भी इंक्रीज कर जाता है। और उसके बाद इसका मशीनेबिलिटी अच्छा होता है, ठीक है, इसको हम इजीली मशीन कर सकते हैं। ठीक है, किसी अगर हम इसको मशीनिंग ऑपरेशन करना चाहते हैं, ड्रिलिंग करना चाहते हैं, या फिर इसको कोई शेप में बनाना चाहते हैं मशीनिंग प्रोसेस करके, तो वो हम इसका आसानी से कर सकते हैं नेवल ब्रास का। ठीक, इसमें देखो क्या होता है, कॉपर और जिंक होता है, टिन होता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा a small amount of लेड भी मिला हुआ रहता है, ठीक है। देखो ये जो कंपोजिशन है वो एग्जैक्ट कंपोजिशन नहीं है, इसमें पॉइंट में फ्लक्चुएशंस होता है, ठीक है। हम लोग क्या किए, पॉइंट में किसी में फ्लक्चुएशन किसी को कम कर दिए, उसमें थोड़ा सा लेड मिला दिए, तो ऐसा होता है। ये एक जनरल कंपोजिशन हम दिखा रहे हैं sixty percent, thirty nine percent, one percent, तो बहुत सा पॉइंट में वेरिएशंस भी होता है, तो वो हमें नहीं दिखना है। इसमें थोड़ा सा लेड भी कभी जब हम लेड मिला देंगे तो क्या होगा, अभी हम बताएँ लेड मिलाने से मशीनेबिलिटी इंक्रीज कर जाता है, तो वही यहाँ पे मशीनेबिलिटी उसका इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। लेड अगर इसमें मिला देंगे तो बहुत ही छोटा सा परसेंटेज इसमें लेड का भी होता है, स्मॉल अमाउंट ऑफ लेड, ठीक। तो ये नेवल ब्रास हो गया। नेवल ब्रास का प्रॉपर्टीज है, देखो कॉपर यहाँ पे सिक्सटी पर, कॉपर और जिंक के एलॉय को ही हम लोग ब्रास बोलते हैं, ठीक है। कॉपर और जिंक का अगर परसेंटेज अच्छा खासा होगा, ये दोनों का परसेंटेज, तो उसको हम लोग ब्रास बोलते हैं। अब यहाँ पे क्या किए कि स्लाइटली हम वेरिएशन
सर आवाज नहीं आने लगा।
टिन को एक परसेंट ऐड कर दिए और हल्का सा लेड को भी ऐड कर दिए, जिससे क्या हुआ कि हमारा ये एक स्पेशल प्रॉपर्टी का ब्रास मिला जिसमें कोरोजन प्रॉपर्टी अच्छा था, स्ट्रेंथ भी बढ़ जा रहा था और उसमें वो इजिली हॉट वर्क फोर्स्ड और प्रेस्ड किया जा सकता है, तो उसे हम लोग बोलते हैं नेवल ब्रास। अब इसका कुछ एप्लीकेशन देखते हैं, क्या क्या एप्लीकेशन होता है। देखो तो सबसे पहला एप्लीकेशन इसका होगा मरीन हार्डवेयर। मरीन मतलब समुद्र में जो भी हार्डवेयर बनाया जाता है, जैसे कि बड़ा बड़ा शिप का जो पार्ट्स हो गया वो हम लोग इसका बनाते हैं, क्योंकि इसका बहुत ही अच्छा कोरोजन रेसिस्टेंट होता है सी वाटर में, तो इसलिए मरीन का जो भी पार्ट्स हो गया, हार्डवेयर पार्ट्स, वो सब हम लोग इसका बनाते हैं। उसके बाद फिर इसका पिस्टन भी हम लोग बनाते हैं, ऑटोमोबाइल में जो पिस्टन यूज किया जाता है वो हम लोग बनाते हैं। फिर नट्स बोल्ट हो गया, nuts and bolts, welding rods, ये सब कुछ इसका जनरल एप्लीकेशन है, ठीक है, नेवल ब्रास का, ठीक है। तो सारे मटेरियल का हम लोग को यही पढ़ना है, उसका कंपोजिशन क्या होता है, उसका प्रॉपर्टीज क्या है और एप्लीकेशन कहाँ पे होता है। तो जो जो सिलेबस में दिया हुआ है हम सारा यहाँ पे कवर करवा रहे हैं। ऐसे और भी बहुत सारा टाइप्स होता है ब्रास में, लेकिन इसका हम लोग को दो टाइप ही पढ़ना है जनरली, ठीक है। और भी बहुत सारा होता है इस ब्रास का एलॉय में, बहुत सारा क्लासिफिकेशन होता है, ठीक है। इसका हम सेकंड टाइप देखते हैं ब्रास का।
सेकंड जो टाइप होता है उसे हम लोग बोलते हैं मुंज मेटल, या फिर इसका दूसरा नाम है येलो ब्रास, ठीक है। इसका अगर कंपोजिशन की बात करें तो कॉपर होगा मेरा 60% और जिंक होगा 40%, ठीक है। ये जनरल इसका कंपोजिशन हो गया मुंज मेटल। जब हम कॉपर को 60% कर दिए और जिंक को 40% कर दिए तो हम लोग ये येलो ब्रास इसलिए बोलते हैं कि जब जिंक का परसेंटेज कुछ ज्यादा हो जाता है तो उसका कलर येलो हो जाता है, ठीक है। इसका परसेंटेज पर डिफाइन होता है कलर कैसा होगा। तो अगर इसका परसेंटेज ज्यादा हम लोग रखते हैं तो इसका कलर येलो हो जाता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया येलो ब्रास, या फिर इसको, इसी को हम लोग मुंज मेटल भी बोलते हैं। इसका हम लोग प्रॉपर्टी देख लेते हैं। तो ये, ये भी हमारा जो मटेरियल है वो इजिली फोर्ज्ड किया जा सकता है और फॉर्म्ड किया जा सकता है, ठीक है। तो इसको भी हम लोग हॉट वर्क कर सकते हैं एंड रोल कर सकते हैं, ठीक है। यही इसका मेन प्रॉपर्टीज हो गया। और इसका एप्लीकेशन अगर हम कहाँ कहाँ देख सकते हैं, इसका एप्लीकेशन यूटेंसिल्स बनाने में होता है, ठीक है, शाफ्ट्स बनाने में किया जाता है। इसका भी हम लोग नट बोल्ट्स बना सकते हैं, क्योंकि घर में अगर ब्रास का बर्तन देखोगे तो वो स्लाइटली येलो दिखता है, तो वो हमारा मुंज मेटल का ही बना हुआ रहता है। कॉपर उसमें 60% होगा, जिंक 40% होगा। फिर इसका हम लोग कंडेंसर ट्यूब भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ जनरल एप्लीकेशन हो गया, प्रॉपर्टीज हो गया, इसका हॉट वर्किंग किया जा सकता है, रोलिंग करके हम कोई भी पार्ट्स इसका बना सकते हैं, ठीक है। क्लियर है? कुछ दिक्कत हो रहा है तो पूछो। देखो ऐसे ही ये, ये सब टॉपिक मटेरियल साइंस में ये सब टॉपिक पूरा थ्योरी है, बस मुझे जानना है इसका कंपोजिशन क्या होता है, प्रॉपर्टीज कुछ पता कर लो और उसका एप्लीकेशन क्या होता है। ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है उसका कंपोजिशन। तो सिलेबस में हम लोग का दो ही दिया हुआ था ब्रास में, एक नेवल ब्रास दिया हुआ है और दूसरा मुंज मेटल दिया हुआ है, लेकिन हम एक तीसरा बता दे रहे हैं ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से केवल उसका कंपोजिशन क्या होता है, ठीक है। तो ब्रास का एक थर्ड टाइप होता है, उसको हम लोग बोलते हैं जर्मन सिल्वर, ठीक है। ये हमारा ब्रास का ही एक एलॉय है। इसमें कंपोजिशन क्या होता है, इसमें कॉपर होगा, जिंक होगा एंड निकिल ऐड किया जाता है इसमें एक्स्ट्रा में, ठीक है। बहुत ही कम अमाउंट में हम लोग निकिल को ऐड करते हैं तो वो उसको हम लोग बोलते हैं जर्मन सिल्वर। ये ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि जर्मन सिल्वर में कौन-कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंट होता है। ऑप्शन में दे देगा copper zinc nickel, copper zinc tin, ऐसे भी बहुत सारा ऑप्शन बना सकता है। तो ये ऑप्शन हो जाएगा कॉपर जिंक और उसमें हम लोग थोड़ा सा निकल मिला देते हैं, ठीक है। तो ये हम केवल ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से समझा दिया इसका कंपोजिशन क्या होता है।
परसेंटेज कितना
क्या चीज?
इसमें कितना परसेंटेज परसेंटेज कितना कितना होता है?
आवाज नहीं आ रहा साहब। देखो परसेंटेज का जरूरत नहीं है, ऐसे नेट में भी ढूंढो मिल जाएगा, लेकिन इतना सब चीज का परसेंटेज ये वाला सिलेबस में है भी नहीं। इसका क्वेश्चन आएगा केवल ऑब्जेक्टिव में आएगा, क्या क्या कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, हम उस पॉइंट ऑफ व्यू से समझा दें। ऐसे परसेंटेज लिखवाने का तो हम भी लिखवा देंगे आराम से, या फिर तुम लोग भी चाहोगे नेट में आराम से ढूंढ लोगे, डायरेक्ट ढूंढोगे जर्मन सिल्वर परसेंटेज दिखा देगा कितना क्या होता है। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि इसमें कौन कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव पॉइंट में हमें पता है कि कौन कैसा क्वेश्चन आएगा, वहां पे कंपोजिशन नहीं पूछेगा और ना ही इससे थ्योरी क्वेश्चन आएगा कि सिलेबस में है ही नहीं। लेकिन ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसे अगर सेमेस्टर में ना आए, लेकिन आगे जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इससे क्वेश्चन आता है, ठीक है।
हेलो सर आवाज़ आ रही है?
क्या चीज?
हेलो आवाज़ आ रही है?
आवाज नहीं साफ आ रहा है तुम्हारा।
का
तुम्हारे पास कोई और सिस्टम ऑन होगा, इस वजह से ऐसा आवाज आ रहा है। देखो कोई और सिस्टम ऑन है तो उसको बंद करो।
आवाज़ आ रही है?
हाँ बोलो,
मेटल भी तो इसी का एलॉय होता है ना सर ब्रास।
फिर से बोलो, बहुत कम आवाज है,
गन मेटल भी तो सर इसी का आवाज़ होता है ना एलॉय ब्रास का ही।
आवाज तुम्हारा कट रहा है, साफ आ ही नहीं रहा है।
गन मेटल के बारे में तो बोल रहे हैं गन।
किसी को कुछ पता चल रहा है क्या बोल रहा है? अगर किसी को पता चला तो बताओ।
पता नहीं सर वैसे।
बोल रहे हैं।
बोल रहे हैं सर गन मेटल तो इसी का होता है ना।
गन मेटल अच्छा गन मेटल के बारे में पूछ रहे हो। गन मेटल जो है वो ब्रास का एलॉय नहीं होता, वो ब्रॉन्ज होता है, ठीक है। वो हम आगे अभी पढ़ाएँगे गन मेटल को। ब्रास का, ब्रास और ब्रॉन्ज दोनों कॉपर का एलॉय होता है, ठीक है। लेकिन ब्रास का कंपोजिशन क्या होता है, कॉपर और जिंक होता है। लेकिन ब्रॉन्ज अभी हम दिखाएँगे उसमें कॉपर और टिन मेन होता है, ठीक है। कॉपर तो होगा ही, लेकिन उसमें टिन का परसेंटेज होता है, जिंक नहीं होता है। और जिंक उसमें गन मेटल में जिंक हम लोग थोड़ा सा ऐड करते हैं, लेकिन वो कितना होता है, केवल दो परसेंट होता है गन मेटल में, ठीक है। अभी हम दिखाएँगे ब्रॉन्ज के बारे में जब पढ़ाएँगे तो। अभी हम कॉपर का पहला एलॉय पढ़ा दे ब्रास, और ब्रास में दो तीन टाइप आता है, उसको हम डिस्कस कर देते हैं। ब्रास में नेवल ब्रास हो गया, कंपोजिशन देखोगे तो एग्जैक्टली लगभग उतना ही है, सेवेंटी थर्टी, ये जनरल कंपोजिशन है ब्रास का, ठीक है। Seventy percent copper, thirty percent zinc. लेकिन हम लोग यहाँ पे देखो स्लाइटली वेरी कर रहे हैं, इसको दस परसेंट वेरी किए, इसको नौ परसेंट बढ़ा दिए, इसको दस परसेंट कम कर दिए, इसमें थोड़ा सा टिन ऐड कर दिए। यहाँ पे देखो कॉपर को सिक्सटी कर दिए, जिंक को फोर्टी कर दिए, तो ये एक तरह का ब्रास ही है, ठीक है। स्पेशल टाइप में थोड़ा सा कंपोजिशन वेरी करें, इसीलिए देखो कॉपर में हम एक स्पेशल प्रॉपर्टी ही लिखवाएँ कि इसके अंदर एलॉय बनाने का कैपेसिटी बहुत अच्छा होता है, कि इसमें हम स्लाइटली वेरिएशन करके थोड़ा सा एलिमेंट ऐड कर दो, थोड़ा सा एलिमेंट घटा दो, इससे हम लोग अलग अलग यहाँ मटेरियल ऑब्टेन कर पा रहे हैं, ठीक है। ये कॉपर का अपना एबिलिटी हो गया। उसी तरह जर्मन सिल्वर भी हमारा कॉपर और जिंक, ये भी ब्रास है। जहाँ हमें कॉपर और जिंक का परसेंटेज ज्यादा मिलेगा वो ब्रास का एलॉय होगा। अब हम लोग देखेंगे कॉपर का दूसरा एलॉय जिसे हम लोग ब्रॉन्ज बोलते हैं, तांबा, ठीक है। तांबा का तार भी मिलता है या फिर तांबा का बर्तन भी पाया जाता है, ठीक है। तो तांबा के बारे में, या फिर मेडल जो बनाया जाता है वो ब्रॉन्ज का मेडल होता है, देखोगे गोल्ड, सिल्वर या फिर ब्रॉन्ज का मेडल होता है। तो उसके बारे में अभी देखेंगे और उसमें क्या कंपोजिशन होता है वो अभी हम डिस्कस करेंगे। और गन मेटल ब्रॉन्ज का एलॉय होता है, ठीक है, ब्रॉन्ज का एक टाइप है। क्लियर है?
Yes sir.
अभी जो पूछ रहा था वो बोलो, क्लियर है या नहीं है?
क्लियर है।
तुम्हारा आवाज साफ नहीं आ रहा है, ठीक है। अभी देखो पढ़ लो, उसके बाद अगर कुछ कंफ्यूजन रह जाए तो पूछ लेना, ठीक है। तुम्हारा आवाज बहुत घरघरा रहा है, कुछ एक्सटर्नल साउंड कोई सिस्टम चल रहा होगा। तो देखो आप लोग सेकेंड एलॉय देखते हैं, ब्रॉन्ज जिसे बोलते हैं। ये भी कॉपर का एलॉय है। इसका जनरल कंपोजिशन क्या होता है, कॉपर 90% होगा और इसमें टिन होगा, ठीक है, टेन परसेंट। ये जनरल कंपोजिशन है ब्रॉन्ज का, ठीक है। कॉपर और जिंक होगा मीन्स वो ब्रास होगा, कॉपर और टिन होगा मीन्स वो ब्रॉन्ज होगा।
सर ये सेकंड टाइप है।
अब देखो हाँ कॉपर एलॉय का ही दूसरा है। पहला हम लोग कॉपर एलॉय में देख लिए ब्रास होता है, ठीक है? ब्रास क्या होता है? कॉपर में हम लोग जिंक को मिला रहे हैं। यहाँ पे ये दूसरा टाइप है, कॉपर एलॉय ही है, इसका नाम है स्पेशली ब्रॉन्ज बोलते हैं। उसमें क्या होगा, कॉपर में हम लोग टिन को मिलाते हैं और इसका जनरल कंपोजिशन होता है ninety percent copper, ten percent tin.
तीन।
अब देखो ब्रॉन्ज भी बहुत सारा होता है, ठीक है? एक बोलते हैं हम एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज, एक बोलते हैं जिंक ब्रॉन्ज। मींस इसका नाम से ही देखो क्लियर हो रहा है, ब्रॉन्ज होगा मींस कॉपर और टिन होगा, ठीक है? लेकिन हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा सा कंपोजिशन को वेरी करवा के उसमें एल्यूमिनियम अगर ऐड कर देंगे तो वो एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज बन जाएगा। थोड़ा सा कंपोजिशन वेरी करवा के जिंक ऐड कर देंगे तो वो हमारा जिंक ब्रॉन्ज हो जाएगा। और इसी जिंक ब्रॉन्ज को हम लोग बोलते हैं गन मेटल, ठीक है? इसी एल्यूमिनियम जिंक ब्रॉन्ज को हम लोग बोलते हैं गन मेटल। ये अभी हम लोग देखेंगे आगे, ठीक है? उसी के बाद आगे आता है फॉस्फोरस ब्रॉन्ज। मीन्स हम लोग क्या किए, ब्रॉन्ज ही होगा लेकिन स्लाइटली हम कंपोजिशन को किसी को कम कर देंगे और उसमें हम फॉस्फोरस ऐड कर देंगे, ठीक है? फॉस्फोरस ब्रॉन्ज हो जाएगा। उसी तरह आता है सिलिकॉन ब्रॉन्ज। तो यही प्रॉपर्टी है कॉपर का कि देखो स्लाइटली हम एडिशन करके बहुत सारा मटेरियल बना सकते हैं और हर एक मटेरियल में कुछ अपना यूनिक प्रॉपर्टी होता है जिस वजह से उसका एप्लीकेशन बहुत ज्यादा होने लग जाता है, ठीक है? तो यहाँ पे हम लोग को बस गन मेटल के बारे में पढ़ना है, ठीक है? बाकी किसी के बारे में नहीं पढ़ना है। Aluminium bronze, phosphorus bronze, silicon, ये सब के बारे में नहीं पढ़ना है, केवल गन मेटल के बारे में पढ़ना है, उसका कंपोजिशन, प्रॉपर्टी, एप्लीकेशन के बारे में, ठीक। जिस तरह ब्रास में हम लोग क्या किए, थोड़ा सा कंपोजिशन वेरी करके दो बना लिए, नेवल ब्रास या फिर मुंज मेटल येलो ब्रास या फिर जर्मन सिल्वर, ये सारा ब्रास का था। उसी तरह ब्रॉन्ज का ये जनरल कंपोजिशन हो गया। अगर ऑब्जेक्टिव में आता है ब्रॉन्ज का क्या कंपोजिशन है तो 90 कॉपर 10 टिन। लेकिन अगर कुछ स्पेशल लिख दे लाइक गन मेटल का कितना होता है, तो गन मेटल भी एक ब्रॉन्ज का ही टाइप है, लेकिन उसका कंपोजिशन स्लाइटली वेरी कर जाता है। तो हम लोग इसमें पहला देखते हैं गन मेटल, ठीक है। इसका कंपोजिशन क्या होता है, कॉपर को हम लोग 2% कम कर देंगे, 88 कर देते हैं, ठीक है। टिन मेरा इतना ही रहेगा और इसमें 2% जो कॉपर को कम किए उसमें हम लोग जिंक ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं गन मेटल। और चूंकि यहाँ पे जिंक ऐड कर रहे हैं इसलिए इसका नाम जिंक ब्रॉन्ज भी होता है। ब्रॉन्ज इसलिए क्योंकि कॉपर और टिन का एलॉय है और जिंक को हम लोग थोड़ा सा अमाउंट में ऐड कर दिए, इसलिए इसका नाम पड़ गया जिंक ब्रॉन्ज। उसी तरह एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज होगा तो उसमें कॉपर टिन होगा और एल्यूमिनियम के हम लोग कुछ ऐड कर देंगे, ठीक है।
इसका एप्लीकेशन देख लेते हैं गन मेटल का, क्या क्या एप्लीकेशन होता है। तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन हो गया गन बैरल्स, ऑर्डिनेंस पार्ट्स। देखो ऑर्डिनेंस जो है एक फैक्ट्री है हमारा, ठीक है, जितना भी बड़ा बड़ा गन्स हो गया, जितना भी तरह का गन्स आता है, ठीक है, वो एक हमारा कंपनी है इंडिया में ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, ठीक है, वो बनाता है वो सब सारा पार्ट्स, ठीक है। जितना भी मिलिट्री सब के लिए गन्स हो गया, ये सारा हमारा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बनाता है, तो ऑर्डिनेंस पार्ट्स उसी को हम लोग बोल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद गन का बैरल जो हो गया वो हम, हम लोग गन मेटल का बनाते हैं। फिर इसका गियर्स बनाया जाता है गन मेटल का, इसका बियरिंग बनाया जाता है, ठीक है। फिर वाल्व का बॉडीज भी हम लोग बनाते हैं। तो ये सब कुछ इसका जनरल एप्लीकेशन है गन मेटल का, ठीक है। यहाँ पे कंपोजिशन इंपॉर्टेंट बहुत है क्योंकि इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है। ये चैप्टर जो है इससे ज्यादातर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही आएगा। कुछ पार्टिकुलर अब दे दिया कि ब्रास के बारे में बताइए, ब्रास का कंपोजिशन प्रॉपर्टी एप्लीकेशन लिखिए, या फिर ब्रॉन्ज का क्या होता है कंपोजिशन, या फिर कोई एक स्पेशल पूछ ले मेटल क्या होता है, या फिर ज, ये नेवल ब्रास क्या होता है उसका प्रॉपर्टी कंपोजिशन, वो सब बताइए। तो यही सब क्वेश्चन इससे आता है, ठीक है। या फिर अभी हम आगे और पढ़ाएँगे एल्यूमिनियम एलॉयज के बारे में, तो उससे ज्यादा क्वेश्चन आने का चांस, ठीक है। तो कॉपर का, कॉपर का दो एलॉय, पहला हम लोग पढ़े ब्रास और दूसरा ब्रॉन्ज, ठीक है। ब्रास क्या होगा, कॉपर प्लस जिंक, ब्रॉन्ज होगा कॉपर प्लस टिन। अब अगर हम स्लाइटली कुछ कुछ ऐड करेंगे तो इसमें तीन टाइप हम लोग स्टडी किए, दो टाइप डीपली स्टडी किए थे, नेवल ब्रास और मुंज मेटल, और सिर्फ जर्मन सिल्वर का हम लोग कंपोजिशन देख लिए थे, उसमें निकल को ऐड कर देते हैं। ब्रॉन्ज में हम लोग देखें गन मेटल के बारे में, इसको हम लोग जिंक ब्रॉन्ज भी बोलते हैं। कॉपर और टिन हमारा जनरल कंपोजिशन होगा, और जिंक को हम लोग दो परसेंट यहाँ पे ऐड करते हैं, ठीक है। अब कोई दिक्कत, जो क्वेश्चन पूछ रहे थे कोई दिक्कत है तो पूछो।
सर गन मेटल का यूज़
क्या चीज़?
गन मेटल का यूज़ कहाँ होता है?
ये सारा एप्लीकेशन तो हम बताएँ। गन बैरल्स जो हमारा गन्स बनाया जाता है, ठीक है, उसमें जो बैरल बनाया जाता है, शाफ्ट होता है, वो हमारा शाफ्ट इस गन मेटल का बना होता है। ऑर्डिनेंस पार्ट्स, जितना भी बड़ा बड़ा गन्स हो गया, उसका जनरली ज़्यादातर पार्ट्स जो होता है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री होता है, वो सारा प्रोड्यूस करती है, तो उसका पार्ट्स हो गया। गियर्स हम लोग बनाते हैं, बियरिंग्स बनाने में इसका बहुत अच्छा यूज़ किया जाता है, बियरिंग्स। उसके बाद वाल्व का बॉडीज हम लोग बनाते हैं।
जीएस क्या होता है सर?
गियर देखो, गियर गियर है, गियर गियर्स ये क्या होता है, ये एक पावर ट्रांसमिट करने के लिए डिवाइस है।
सर गियर बियरिंग क्या होता है?
जैसे क्या है, एक हम हमारे पास ये शाफ्ट है, ठीक है, और एक दूसरा शाफ्ट है, तो इस शाफ्ट में हम एक गियर को माउंट कर दिए, ठीक है, इसमें टिथ बना हुआ रहता है और ये टिथ इसके साथ कांटेक्ट में आता है और इसकी वजह से ये शाफ्ट मूव करेगा। लेकिन अगर मान लो कि ये शाफ्ट मेरा हाई स्पीड में मूव कर रहा है और हमें इसका स्पीड कम करना है, तो हम लोग क्या करते हैं, गियर का साइज़ को छोटा बड़ा कर देते हैं, जिसके कारण से पावर ट्रांसमिशन होगा और यहाँ पे ये शाफ्ट लो स्पीड पे रोटेट करेगा, ठीक है। तो गियर का एप्लीकेशन लगभग हर एक जगह देखने को मिलेगा। जहाँ पे शॉर्ट डिस्टेंस में पावर ट्रांसमिशन करना है वहाँ हम लोग गियर को यूज़ करते हैं। बेल्ट का यूज़ कहाँ पे किया जाता है, जहाँ पे लार्ज डिस्टेंस में पावर ट्रांसमिशन करना हो, ठीक है, वहाँ हम लोग बेल्ट का यूज़ करते हैं। और एक चेन होता है, चेन ड्राइव। चेन ड्राइव जैसे कि साइकिल सब में देखते हो, मीडियम डिस्टेंस होना चाहिए, बहुत ही कम भी नहीं, बहुत ही ज़्यादा भी नहीं, वहाँ हम लोग चेन का यूज़ करते हैं। जो साइकिल चेन हो गया या फिर बाइक में चेन लगा हुआ रहता है, वो सब हो गया। गियर्स का यूज़ तब होगा जब डिस्टेंस बहुत ही छोटा हो, क्योंकि देखो आपस में कांटेक्ट करेगा, ठीक है। ये सारा नेक्स्ट सेमेस्टर में एक पेपर आएगा थ्योरी ऑफ़ मशीन, वहाँ पे पूरा गियर्स के बारे में स्टडी करना है, गियर्स क्या होता है, ठीक है। तो कॉपर के बारे में कंप्लीट हो गया, हम इसका नोट्स सेंड कर देंगे आज।
सर इसका पहले कितना क्लास हो चुका है?
ये शायद सत्रह अठारह क्लास हो चुका होगा इससे पहले,
अठारह हो चुका है।
क्योंकि ये तीसरा चैप्टर हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब हम लोग का एल्यूमिनियम अलॉय। अभी कोई क्लास नहीं ना है तुम लोग का,
नहीं सर।
या फिर आज ऐसे हो तो नहीं पाएगा ये चैप्टर कंप्लीट, इसको कल ही करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा हम आधा घंटा ले लेते हैं स्ट्रेंथ ऑफ़ मटेरियल का क्लास, ठीक है। कल ये चैप्टर ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा, क्योंकि इसमें दो टॉपिक बच गए, एल्यूमिनियम और उसका अलॉय, और एक बियरिंग मटेरियल होता है उसका हम।
ठीक है सर।
मॉस का क्लास करोगे ना या नहीं करने का मन है?